मुगिलन जो एक नाम है यह पूरी दुनिया में एक बहुत चर्चित नाम हो चुका है स्टेरलाइट का जो प्रटिस्ट हुआ था जहाँ पे तेरा लोगों की मौत होई थी उसके चलते एक शक्स जिसने एक डॉक्युमेंटरी बनाई डॉक्युमेंटरी को सोला तारीख को यहां के चन्ने के प्रेस क्लब अफ इंडिया पे दिखाया उसके बाद से वो गायब होए पांच महिने की कड़ी लंबे समय के बाद उनको आखिरकार तिरुपती के क्रेल विस्टिशन में पाया गया उसके बाद उनको चन्ने भी लेके आए गया हमारे साथ मोहमद गोश्च साहब है जो की वेलफेर पार्टी असोसेशन के स्टेट सेक्रेटरी हैं इनसे जानते हैं आखिर यह पूरा जो मुद्दा है जो पूरा जो केस है मोगिलन का उसमें आखिर क्या बढ़हतरी हुई है क्या क्या आज देखने को मेला है कोट में नम पूरा पांच महीने एक बहुत लंबा समय होता है तो यह पूरा पांच महीने मोगिलन साथ थे कहां अच्छल देखे मोगिलन साब ने फिबरावरी 14 आके मादरास पर आके डाक्मेंटी फ्लीम रिलीस करें वो डाक्मेंटी फ्लीम पे जो है पूरा इंच का प्रूफ बता जो स्टर्लेट का फाइरिंग चला था उस पर आके तेरा लोगों आके शाहिद हो थे उसका खिलाफ आके पूरा डाक्मेंटी बनाके उन्होंने पांच एस्पी दो आईएस आउपीसर का उपर आके इंजाम लगा रहे वो प्लैंड मर्डर था वो आके एक्जिन नहीं था उसका बारे में मतरा राव्ल करें के तो कि सीन को उनको रहे उसने पर उसको को पता नहीं है तो मुगिलन सहाब जैसे आप बता रहे हैं उनको खुद नहीं पता था कि वह से तो आखेर वह तिरुपती कैसे पहुंचे जैसे कि तमेलाडू में वह गाइब हो है तो पुर्पती कैसे पहुंचे इसमें को घुद्धी साफ नजर आए वह कि बरबसाफ नहीं है कि उनको सब्सक्राइब करते हैं उसका पाद बहुत सारा स्टेट घूम के तिरुपदी को आए हुए हमने फुटेज देखी मोगिलन साथ की जहां पर एक इंजन के बाहर बैठें चिला रहे नारे लगा रहे हैं उसके बाद जिस तरह से जो रेल्वे पुलिस था आंध्रा का उसने प जो वहां पर है उसको बंद होना चाहिए उसके बाद जो को बंद होना चल कि तो यह तमाम चीजेंगये वह लगातार बूले जारे हैं आज बीमने कोट के बाहर देखा तो वही चीजेंगों हो इसनं कोły मिटी को बहुत महबद कर रहा है एक मिटी को आ क्या लिए कि लडने का उसका जीन पर उसको आप नीन में भी उठाए के पूछेंगे वह भी बोलेगा खोड़ां को बंद करो हैं निकालो यह मेंटी का आप लोग गारत तरो वह भी बोलेगा उसको आगे एक दो तीन दिन का पहले कोई एक आदमी जान परचान आदमी वह भी मुगिलन को अपर नाम उसका पिता का नाम उसका अड्रेस पुरा कि मुगिलन को खयाल है लेकिन पांच मेन आप खीदर लेके गए थे लोग नहीं का बतारे मुझे आगे सिर्फ आंक बांध के मुझे आके और पीट रहे थे मुझे आएके बारास्मन कर रहे थे मेरा जोरु बच्चे क पाति ही लोग कर रहे थे दूसरा दूसरा लाइंग वीजिफ करने में नहीं होड़ा रहा ऐसी द्रेट्रीं जा रहा घुट से पता है यक दिन नाला के गिरेखे एक घुता रहा है सब्सक्राइब करें तो उनकी सेहत कैसी है और दूसरी बात वह सब लड़ रहा है कि उनकी तबीयत उनकी से हैं कि सीहत कैसी है कि उनका तबीक तो अल्ड़ी बहुत सारा खराब है इस पर आगे यह पांच साल से बरवर खाना नहीं खाये थे बरवर पानी नहीं पिए बरवर नीन नहीं है उनके अभी आगे उनका शुगर आगे 420 है मार के इधर उनको के आंग पर सब भुग गया है यह जो इस फाइंड आफ मंस पर एक बार अटाक आया हुआ है फिर कल रात आगे उनको पर आपको लगता है कि उनको खत्रा है उनको जान को खत्रा है उन्होंने अभी भी आभी आप देग रहेंगे उन्होंने बता रहें मुझे आगर अगर अनिल अगराल से भी आवर तुटूगरी का इस पी उनका उनका उपर वालीगेशन रख रहें मुझे जो कितना वही कर रहे थे मेरा इस पर आवर एक चीज बहुत देखना है उनका फैमली जो है सेटेड़ का दिम उनका करूर से मुझे लिए को रिजीव करने के लिए सिबी सेडी बाव बोल जा उनका कार खुद अग्सेंट हुआ है उन्होंने बता रहें यह एक चीज और हमने देखी ती पिछले पांच महीने में उनकी बीवी कहीं नहीं नजर आएं किसी भी प्रेस मेरा हस्बेन कभी भी आएंगे मेरा हस्बेन क्यूंगे उनके यह 30 साल उनका साथ बहुत अच्छा बीवी और इससे अच्छा फैमिली से रहें उनको उनका पर उनको पूरा महबत है उनको उसका खिलाफ है उनका जान करके मुगिलन को जो है मुगिलन का बीवी जो पूंग पर चोटा लड़ा भी नहीं हुआ उन्हों का बीच पर तो उन्हों ने उनका मुगिलन का उपर अच्छा जो सरकार है तामेलाड़ो की सरकार है और यहां का पुलिस पर भाग है यह किस तरह से स्पूरे केस को हैंडल गांगी यह तौटल का पर जो है जो दिली जेन यूप के मुझी नजीब का गाइब हुआ था ऐसा एक मिसिंग केस है मिल गया मिला मुगिलेन को आप कोड़ पे समिट करें फैमिली का पास आके देना का यही आके तरीखा है इस पर कोई दूसरा केस फुट आप करें मुगिलेन केस सा भी खतम करते ना है क्यों मुगिलेन के खिलाप केस है मुगिलेन के खिलाप केस है मुगिलेन के खिलाप का केसा रहा है जिसको कहा दय कि रेप केस है उन्होंने महिला के साथ दौरवी हवाहार k리या है उसके वजह से इनके उपर एक और केस है तो वह क्या माज़रा है एक लिए निडवा सिर्फ हई ट्रॉक्तर दीक हो चाहिए लेकिन लेकिन उतना क्लोस अभिब आप देखे थे मुग्यान का सपोर्ट से लगभबाग फचास दो लोग इसरी ता वह सब आके मुगीलें के लोग फूरा प्रोटश का पुर्टश का खड लेकिन मुगिलन का जो भी ख्लोस था वो आउरत ने नेडुवासल बोलके तांजेट डिस्टिक पे उदर आके रेप कर रहा वोलके आउरत बोल रही उसको इमिडियेट से उन लोग ने आके क्वाश्च कर रहे है पैसा कुछ इंस्टे नहीं हुआ वो आउरत जो भी बोल रह सब्सक्राइब करने का सरकार का और डिपार्मेंट का प्लान है क्योंकि एक आक्टिविस्ट को जो है इसका अपर सब केस है जो भी जो भी आईपीसी पे है फूरा सेक्शन मुगिलन का उपर है ये सेक्शन सिर्फ उसका उपर यह नहीं है वहां के एंजियों का चला के कोई पाइसा लेया को किसी को ठकाया बोलके नहीं है और रेप केस्ने यह दो ही है अब देगे जो भी आप देखते रहें हिंदुस्तान पर यह का कि एक आदनी का खतर कहतम करना तो उसका उपर जो भी अब दो कि आपको क्या लगता है वह बाहर कब तक आप आएंगे तो कितने दिन और लग जाएंगे अभी तक तो मैजस्टेट ने मुगिलन को रिमान नहीं कर रहे हैं वह के मिसिंग केस पे है और उनका पर आवरतना के केस दालिए है वह 417 और 326 में आपके उनका पर केस है तो केस पे आरस नहीं हुआ अभी तै सिर्फ अगे मदरास स्पोर्ट से मदरा के मदरास का सीवी सीडी केस अगे अभी करूर को शिफ्ट करें बस उतना है क्योंकि मुगिलन बद पूच्छे दे मुझे आरस करना है तो अब मुगिलन सहाब जो एक दिन में बहार आने की संभावना बताई जा रही है तो इसके बाद जो आपका जो सोशल मीडिया में जो आपका इतना लंबा चोड़ा एक आक्टव प्रोटेस्ट चल रहा था उसका क्या हो रहा है वो किस तरह से मुगिलन को बाहर लेके आने में सपोर्ट करने वाला है वो तो बहुत खराढ है स्भा के पिछे और सोशल मीडिया पर क्याम करने के लिए पुछ सारा है इसके बात बहुत बात बहुत बहुत सपोर्ट करने क्यों बहुत बहुत धन्यवाद आपका तो यह थे गोश्च आप जिन्होंने हमें तमाम हो चीजें बताई जो कि मुगिलन के साथ पिछले पांच महीने में घटी थी और अभी जो अदालत ने उनके केस को करूर शिफ्ट किया है उसके बारे में तमाम हो चीजें बताई गौर करने फ़साया जा रहा है मजे की बात देखने की ये रहेगी कि आखर ये जो सरकार है जो पूरा पुलिस पे भाग है वो किस तरह से मुगिलन को और आगे फ़साने की कोशिश करता है या फिर मुगिलन कितनी जल्द बाहर आते हैं हमारी दर्धख्वास्त यही है सरकार से कि मु 45-45 किलो के हो चुके हैं यानि घट चुके हैं आदे से भी ज्यादा तो उनको फॉरन हस्पताल की डॉक्टर का पूरी टीम बनाई जाए हो जो उनकी सेहत पर नजर रखे उनकी जान को भी खत्रा है ये भी वताया जाता है ये तमाम चीजें सरकार का रेस्पॉंसिबिलिटी होती है कि वो इन तमाम चीजों को देखे पर्खे और उनको एक अच्छी सेहत और एक अच्छा सेक्यॉर्ड एंवराइनमेंट दे इस मसले में हमारी नजर बनी रहेगी बने रहे हमारे साथ दुरूस्ट न्यूज जो आपको तमाम खबरे दिखाता ह जो सीथ है आपकी जड़ों से जड़े भी होती है सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको तमाम खबरे मिलते रहें जो हम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाते हैं धन्यवाद